सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप पा सकें लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप android 12 के notification panel को किसी भी सैमसंग के डिवाइस में किस तरह से इंस्टॉल कर सकते हो। जैसे कि मैंने अपने डिवाइस में इंस्टॉल किया हुआ है android 12 का notification panel. तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को। लाइक टारगेट हम लोग रखते हैं 80 लाइक, 80 लाइक आप लोग कंप्लीट कर दीजिएगा। और चैनल पे अगर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पीयूष और आप देख रहे हैं tech dost piyush। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने डिवाइस में मी कंट्रोल सेंटर को इंस्टॉल कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो बाय डिफ़ॉल्ट notification panel है वन you आई का, वो अप्लाई है। तो आपको प्ले स्टोर से मी कंट्रोल सेंटर को अपने डिवाइस में इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल, इंस्टॉल करने के बाद आपको इसे ओपन करना है। ओपन करते ही कुछ यहाँ पर परमिशन मांगेगा, आपको परमिशंस को कर देना है अलाउ। अलाउ करने के बाद आपको इसमें कुछ सेटिंग्स करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। आपको लेआउट पे कर देना है सबसे पहले तो क्लिक। यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। सबसे पहला है यहाँ पे बिग टाइल्स ग्रिड, यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है 5 और यहाँ पर 2 और उसके बाद ओके कर देना है। इसके बाद टाइल्स ग्रिड में यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है 1 और राइट में 4, उसके बाद ओके कर देना है। यहाँ पर टाइल साइज यहाँ पर 32 सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद show time and date in control centre, इसको आपको ऑन कर देना है। इसके बाद आपको चले आना है कलर्स में। यहाँ पर आपको सबसे पहले बैकग्राउंड टाइप पे कर देना है क्लिक। यहाँ पर आपको कर देना है इमेज ब्लर और ट्रांसपेरेंसी को हल्का सा बढ़ा देना है और ओके कर देना है। इसके बाद है बैकग्राउंड कलर। आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी बैकग्राउंड कलर चूज कर सकते हैं दोस्तों। जैसे कि एग्जांपल के लिए मैं यहाँ पर ये कलर अप्लाई कर रहा हूँ। उसके बाद एक्टिव टाइल कलर, तो यहाँ पर इसे अप्लाई कर लेना है। उसके बाद है ब्राइटनेस स्लाइडर कंट्रोल, तो यहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी कलर सिलेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर ये कलर सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर उसके बाद मैं आपको दिखा देता हूँ जो notification panel है वो कम्प्लीटली चेंज हो चुका है दोस्तों। आपको android 12 की तरह देखने को मिल चुका है notification panel. तो आप इस तरह से अपने किसी भी सैमसंग के डिवाइस में android 12 का जो notification panel है उसे अप्लाई कर सकते हो दोस्तों। तो यही था आज की इस वीडियो में। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी वीडियो कर दीजिएगा लाइक। चैनल पे अगर पहली बार आए तो चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।